हेलो दोस्तों, trading with Raj YouTube channel में आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। आज KPIT Technology लिमिटेड ने बड़ा ब्रेकआउट दिया। जैसे कि मैंने ऑलरेडी कहा था, अगर इसके ऊपर क्लोजिंग होती है तो बड़ी तेज़ी होगी। मैंने छः दिन पहले इस पे video बनाया था और उस समय जो है KPIT Technology का प्राइस था तीन सौ चालीस रुपये के आसपास। तो दोस्तों वहाँ पे मैंने आपको ये भी कहा था इसे रख लो नहीं तो पछताओगे। वहाँ पे मैंने फंडामेंटल एनालिसिस बताया है कंपनी के बारे में, पूरा प्रोफाइल वहाँ पे बताया है। इस video को आप ज़रूर देखिए, video का लिंक जो है इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसे आप ज़रूर देखिए। और कल भी मैंने इस पे video बनाया, अभी भूचाल बाकी है, ठीक है। तो डेफिनेटली जैसा हमने प्रिडिक्ट किया था वैसा ही हुआ और आज फिर से बड़ी तेज़ी और ब्रेकआउट हमें देखने को मिला। तो चलिए कुछ और डेटा फैक्ट है जो आपको दिखाने हैं, इस स्टॉक के बारे में बताने हैं। आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए और इसका फ़ायदा उठाते रहिए। सारा चीज़ें आगे और भी डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट, इसी प्रकार के वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ही लेना, बेल आइकन को प्रेस करके रखना और video को एक लाइक भी कर देना। मैं आपके लिए ऐसी video लाते रहूँगा। दोस्तों आज KPIT Technology का शेयर प्राइस तीन सौ अठहत्तर रुपये पैंतालीस पैसे पे ओपन हुआ था। तीन सौ तिहत्तर का लो बनाया था और हाई बनाया था चार सौ दस का। फाइनली यहाँ पे चार सौ एक रुपये पे क्लोजिंग हुई और 7.38% की इंट्राडे में ग्रोथ हमें देखने को मिली। इस स्टॉक ने बहुत बेहतरीन रिटर्न दिया है। पिछले दो सालों में तीन सौ चौवालीस परसेंट का बढ़िया रिटर्न दिया है, एक साल में तीन सौ तेईस परसेंट का और सिक्स मंथ में ही 96% का बढ़िया रिटर्न दिया है। और आज जिसने बड़ा ब्रेकआउट भी दिया है और प्रमोटर्स का होल्डिंग 40% है दोस्तों, पब्लिक का होल्डिंग 59 है और फॉरेन इन्वेस्टर का 20.90। सबसे अच्छी बात मुझे यहाँ पे ये लग रही है दोस्तों, यहाँ पे कंपनी का जो प्रमोटर्स का होल्डिंग है वो गिरवी रखा हुआ था, उसको लगातार कंपनी कम कर रही है और अपने गिरवी रखे हुए जो शेयर्स है उसको लगातार छुड़ा रही है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ हमें यहाँ पे देखने को मिली। कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग है। आप फंडामेंटल एनालिसिस वाला video देखेंगे जो इस video के डिस्क्रिप्शन में है तो आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। आज इस स्टॉक में बहुत ज़्यादा डिलीवरी क्वांटिटी में उठाया गया है, 2.2 गुना ज़्यादा आज डिलीवरी उठाया गया है और आज हायर क्वांटिटी में ट्रेड भी हमें देखने को मिला है, 3.7 गुना ज़्यादा आज ट्रेड देखने को मिला है एनएसई पे। और सबसे इम्पोर्टेंट ब्रेकआउट, आज हमें ब्रेकआउट देखने को मिला। जैसे कि मैंने पिछले video में ऑलरेडी बताया था, तीन सौ पचासी के ऊपर क्लोजिंग होती है तो आपको इसमें और भी बड़ी तेज़ी देखने को मिल सकती है और आज वही हुआ, आज बड़ी तेज़ी हमें देखने को मिली 310 का। अब इसका नया बावन वीक का हाई है दोस्तों।
तो दोस्तों उसके बाद अगर इन्वेस्टमेंट के लिए चेकलिस्ट है उसको देखा जाए तो इसका जो करंट वैल्यू है इसके इंट्रिंसिक वैल्यू से ज़्यादा है। एफडीज का जो रिटर्न है वो डेटा अवेलेबल नहीं है, डिविडेंड अट्रैक्टिव नहीं, यहाँ पे डेटा नहीं है। एंट्री पॉइंट अभी भी सही है दोस्तों, अभी भी आप इस पर फ्रेश एंट्री ले सकते हैं। कल इसमें अगर ज़्यादा हाई चले जाता है तो आपको ज़्यादा ऊपर पे लेवल पे ख़रीदना नहीं है, अभी फ़िलहाल सही समय आप इस पे एंट्री ले सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे एक रेड फ्लैग ये स्टॉक एएसएम लिस्ट में है, ये स्टेज वन में है। आ, तो स्टेज वन में तो कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है, अगर ये स्टॉक स्टेज फोर में होती तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती, क्योंकि वहाँ पे जो होता है स्टेज फोर पे जो है आ, रोक दिया जाता है, इंट्राडे बंद कर दिया जाता है और उस पर फाइव परसेंट का बैरियर लगा दिया जाता है। तो ऐसा कुछ भी नहीं लगा है, तो इसमें अभी आपको और भी बड़े लेवल देखने को मिल सकते हैं। सिर्फ एक ही रेड फ्लैग है और रेड फ्लैग कोई बड़ी चीज़ें नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये रिटेल इन्वेस्टर भाइयों के पैसे के इन्वेस्टमेंट को सुरक्षित रखने के लिए इसको ऐसा रखा जाता है। एनएसई यहाँ पे SEBI जो है एडिशनल नज़र रखती है और कुछ नहीं है दोस्तों। चलिए यहाँ पे मैंने आपको सारा चीज़ें बता दिया। अगर video आपको अच्छा लगा हो तो ठोक दो लाइक का बटन और video को लाइक कर दो। मैं आपके लिए इसे video लाते रहूँगा। मिलता हूँ फिर एक नए video के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.